दोस्तों आज का वीडियो फास्ट बॉलर के लिए स्पेशल होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले स्ट्रेचिंग के ऊपर बात करेंगे, रनअप में आपको कैसे भागना है ताकि मतलब आप रिदम के साथ भाग पाए और आप जितना फोर्स डालना चाहते हो बॉल के पीछे उतना डाल पाए, ठीक है। इसके अलावा हम लोग जंप के ऊपर भी बात करने वाले हैं कि आपका जंप कैसा होना चाहिए और जंप क्यों ज़रूरी है। तो कंप्लीट एक पैकेज देने वाला हो फास्ट बॉलर के लिए। अगर आप fast bowling करते हो या फिर आप सीख रहे हो अभी, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इसीलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि मैं जो आपको बताऊंगा वो सब आपको अच्छे से समझ में आए और इसको आप अपने गेम में इम्प्लीमेंट कर पाए। तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्ट्रेचिंग के ऊपर। तो एक फास्ट बॉलर के लिए बॉलिंग करने से पहले स्ट्रेचिंग करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप बॉलिंग करते हो तो आपके बॉडी में काफ़ी ज़्यादा जोर पड़ता है। अगर आपके मसल्स जो है वो रेडी नहीं होंगे उतने जोर को सहने के लिए तो आपकी बॉडी इंजर्ड हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए अगर आप वर्कआउट करे बिना ही बॉलिंग करने जाओगे तो आपको अपने बॉडी के साथ काफ़ी ज़्यादा समस्या आएगी। अगर आपको शॉर्ट टर्म में नहीं आता है तो लॉन्ग टर्म में ज़रूर आएंगे। तो इसीलिए आपको हमेशा ध्यान देना है, जब भी आप बॉलिंग करते हो उससे पहले जो प्रॉपर वर्कआउट है उसका हमेशा ध्यान दो। अगर आप अकेडमी जाते हो तो आप लोगों को तो पता ही होगा कैसे करना है। वैसे मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो बनाऊंगा स्ट्रेचिंग के ऊपर, आप लोगों को कैसे करना चाहिए पूरा ए टू जेड उसमें समझाऊंगा। अगर आज उसके ऊपर बात करने जाएंगे तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो आज ये बेसिक सा वीडियो है, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप स्ट्रेचिंग करे बिना प्रैक्टिस करने जाओगे, बॉलिंग करने जाओगे मैच में, तो आपके साथ प्रॉब्लम आएगी। तो इसलिए हमेशा ध्यान दो, जो बॉलिंग करने से पहले अपने पैरों को, अपने हाथों को और अपने कंधों को, अपने हेड को ज़रूर स्ट्रेच कर लो और हो सके तो अपने जो ग्राउंड है उसमें दो तीन राउंड मार लो ताकि आपका जो पूरा बॉडी है वो गर्म हो जाए और आपकी जो मसल्स है वो रेडी हो जाए, आप जितना जोर डालने वाले हो बॉलिंग के दौरान। तो अब हम लोग बात करते हैं रनअप के ऊपर। तो रनअप में आपको कैसे भागना चाहिए इसके ऊपर बात करेंगे और एक और वीडियो हम लोग बनाएंगे फास्ट बॉलर के लिए, तो उसमें हम लोग बात करेंगे कि रनअप आपको कैसे डिसाइड करना चाहिए। वैसे आप लोगों को तो पता ही होगा अगर अकेडमी जाते हो कि रनअप कैसे डिसाइड करना पड़ता है, कैसे आपको भागना चाहिए। तो आज हम लोग स्पेशली उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, तो सिंपल सा जो मैं आपको बता रहा हूँ कि रनअप में आपको कैसे भागना चाहिए और मैं आपको खुद दो चार बॉल करके दिखाऊंगा, बस यही करेंगे, ठीक है। तो रनअप में जब भी आप भागते हो तो आपको हमेशा क्या करना है, अपने थोड़ा सा झुक के शुरू करना है। अगर आप झुक के शुरू करते हो तो आपको एक मोमेंटम मिलता है। अगर आप इस तरह से खड़े खड़े भागने जाओगे तो आपकी जो रिदम है वो नहीं बनेगी, ठीक है। तो इसीलिए जब भी आप रनअप शुरू करते हो, टेनिस क्रिकेट खेलते हो या फिर लेदर की क्रिकेट खेलते हो, तो जब रनअप शुरू करने की बारी आती है, थोड़ा सा आगे की ओर झुको, उसके बाद धीरे धीरे भागना शुरू करो, ठीक है। ये हो गई एक, तो ये तो हो गया हमारा पहला इंपॉर्टेंट बात। दोस्तों दूसरा इंपॉर्टेंट टिप है रनअप के लिए, वो है कि आपको हमेशा छोटे छोटे स्टेप से शुरू करना है। आपको मतलब पहले चल के शुरू करना है, इस प्रकार से चल के शुरू करना है और उसके बाद धीरे धीरे अपने स्टेप मतलब रनिंग की स्पीड को बढ़ाना है। वैसे कैसे करना है मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा थोड़े ही देर बाद, बस आप वीडियो के साथ बने रहो। तो मैं आपको जो बेसिक्स है वो बता दे रहा हूँ ताकि आप लोगों के दिमाग में भी ये रहे और आप इसको अपने गेम में इम्प्लीमेंट कर पाए, ठीक है। तो हमेशा ध्यान दो, धीरे धीरे चल के शुरू करो अपने रनअप को और उसके बाद धीरे धीरे अपने जो रनिंग स्पीड है उसे बढ़ाओ। और जब मतलब स्टंप के पाँच पहुँचते हो, जब बॉल डिलीवर करने की बारी आती है, उसके दो तीन स्टेप पहले अपने रनिंग की स्पीड को पूरा बढ़ा दो, उसके बाद जंप लेते हुए बॉल को फेंक दो। तो चलिए अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप लोग रनअप से भागकर आते हो उसके बाद आ जाता है आपका जंप। तो जंप के साथ बहुत सारे बॉलर गलती करते हैं। तो बहुत सारे राइट हैंडेड बॉलर क्या करते हैं, अपने राइट फुट से जंप लेके इस प्रकार से बॉल को फेंकते हैं, ये गलत है। और बहुत सारे लेफ्ट हैंडेड जो बॉलर है वो अपने लेफ्ट पैर से जंप को लेकर इस प्रकार से एक जंप के साथ बॉल को फेंकते हैं। तो ये गलती कभी मत करना, अगर आप इसे करते हो इसको सुधार जरूर लेना ताकि आपकी बॉलिंग में बैलेंस बना रहे। अगर आप एक राइट हैंडेड बॉलर हो तो आपका जो जंप है ये आपका लेफ्ट पैर से शुरू होकर इस प्रकार से फिर से आपका जो लेफ्ट पैर है वो आगे की ओर गिरेगा, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से अगर आप लेफ्टी बॉलर हो तो आपका जो जंप है आपका राइट फुट से शुरू होकर इस प्रकार से होगा, ठीक है। तो जंप को याद करने के लिए ये बात हमेशा याद रखना कि अगर आप राइट हैंडेड बॉलर हो तो आपका जंप शुरू होता है लेफ्ट फुट से, तो अगर आप लेफ्ट हैंडेड बॉलर हो तो आपका जंप शुरू होता है राइट फुट से। दोस्तों जंप के साथ साथ आता है आपका एक्शन। तो एक्शन के ऊपर मैं उतना ज़्यादा बातें नहीं करूंगा क्योंकि सभी लोगों का एक्शन अपना नेचुरल होता है। तो नेचुरल एक्शन के साथ ही अपना जो रिदम है उसको बना पाते हैं। अगर आप मैं जो बताऊंगा उसको अगर कॉपी करने जाओगे तो आप एक्शन में उतना पेस नहीं डाल पाओगे अपने बॉलिंग में, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो नेचुरल एक्शन है उसी के साथ बॉलिंग करो, बस अपने नॉन बॉलिंग आर्म के ऊपर ध्यान दो, ये ज़रूर बताऊंगा। जो आपका नॉन बॉलिंग आर्म है इसको मतलब जब आप उठाते हो ऊपर की ओर तो आपका जो फ्रंट फुट है इसके लाइन में ही इसको उठाओ। अगर ये इससे बाहर ये उठेगा तो आपको बाद में लोअर बैक पेन की समस्या आ सकती है। इससे मैं खुद भी एक्सपीरियंस हूँ। अगर ये ज़्यादा अगर ये हाथ ज़्यादा अंदर भी चला जाता है तो अगर आपका पैर इस प्रकार से उठता है तब भी आपको बैक पेन की समस्या आ सकता है, ठीक है। तो इसीलिए आपका ये हाथ जहाँ पर आप तो इस हाथ को आप जहाँ पर लोड करते हो, कान के पास यहाँ पर पीछे करते हो, यहाँ पर करते हो, यहाँ पर करते हो, बुमराह की तरह यहाँ पर करते हो, जहाँ पर इसको लोड करते हो करो, बस अपने नॉन बॉलिंग आर्म को जब उठाते हो अपने पैर के लाइन पर ही उठाओ। इस सिंपल से बात का अगर आप ध्यान में रखोगे तो आप इंजरी फ्री होकर काफ़ी लॉन्ग टाइम तक बॉलिंग कर सकोगे। और हाँ दोस्तों, जब आप बॉल को फेंकते हो उसके बाद आपको रुकना नहीं है, अपने बॉडी को तुरंत नहीं रोकना है, ठीक है। इस बात का भी आप हमेशा ध्यान दो। जैसे आप बॉल को इस प्रकार से डिलीवर करते हो उसके बाद जहाँ तक आपकी बॉडी जाने की कोशिश करता है, जहाँ तक आपकी बॉडी जाता है वहाँ तक जाओ। जिस प्रकार से एक गाड़ी अगर जोर की स्पीड से आ रहा है, काफ़ी तेज़ स्पीड से आ रहा है, तुरंत वो अगर रुकेगी तो मतलब उसको इंजरी आएगी उस गाड़ी को, मतलब उसकी एक्सीडेंट हो सकता है, कुछ हो सकता है। ठीक उसी प्रकार से अगर आप इतना जोर से भाग कर के अपने बॉडी को तुरंत रोक देते हो बॉल को फेंकने के बाद, तब आपके बॉडी के साथ क्यों इंजरी नहीं आएगी, ठीक है। तो इसीलिए हमेशा ध्यान दो, जैसे आप बॉल को फेंकते हो उसके बाद धीरे धीरे जाकर रोको, अपने बॉडी को आगे की ओर जाने दो। तो इस बात का भी आप हमेशा ध्यान दो कि बॉल को फेंकने के बाद आप हमेशा अपना फॉलो थ्रू को कंप्लीट करो। और आखिर में मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, जैसे जब आप लेदर की बॉल से बॉल करते हो, आपका जो रीच है जब फिनिश करती है बॉल को इस प्रकार से करना चाहिए। अगर इस प्रकार से बॉल को फिनिश कर पाओगे, मतलब इस प्रकार से बॉल को रिलीज कर पाओगे, तो आपकी जो बॉल है वो बैक स्पिन करते हुए सीम में जाएगी। अगर सीम में जाएगी तो गेंद हवा में हरकत करेगी, और जो गेंद हवा में हरकत करती है उस गेंद को खेलना किसी भी बैट्समैन के लिए काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। तो हमेशा आप ध्यान दो कि आपका बॉल के पीछे आखिरी टाइम पे ये दोनों उंगली का कांटेक्ट हो, ठीक है। और हाँ, बहुत सारे लोग ये बताते हैं कि जब आप रनअप में भागते हो अपने रिच को इस प्रकार से सीधा करके भागो, ताकि आप मतलब जब बॉल को डिलीवर करने वाले होते हो अपने रिच का इस्तेमाल कर पाओ। ये भी सही है कि बहुत सारे मतलब बच्चों को, बिगिनर को ये सब बता दिया जाता है तो उसको वो फॉलो करते हैं, लेकिन अगर आपकी नेचुरल वैसा नहीं है, आप इस प्रकार से भाग के जाके अच्छे से बॉलिंग नहीं कर पा रहे, तो आप नेचुरली जाइए जिस प्रकार से आप जाना चाहते हो। और आखिरी टाइम पर बस ये ध्यान दो कि बॉल के पीछे आपका जो उंगली है उसका कांटेक्ट हो। अगर ये आप कर पाओगे तो आपकी बॉल डेफिनेटली सीम पे जाएगी और गेंद स्विंग भी करेगी, ठीक है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। तो जितना हो सके मैंने सिंपल में अपना जितना भी, तो मेरा जितना भी थोड़ा सा एक्सपीरियंस था वो शेयर करने की कोशिश की इस छोटे से वीडियो के दौरान। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो इसको लाइक करना, अगर पसंद नहीं आया है तो इसको डिसलाइक करना, और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो इसको सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना ताकि उन लोगों को भी थोड़ी बहुत हेल्प मिल सके, ठीक है। तो मिलता हूँ आपसे इसी प्रकार के एक और नए वीडियो के साथ। वैसे मैं प्लान कर रहा था कि बुमराह के जैसा बॉलिंग कैसे करें, इस टॉपिक के ऊपर बहुत जल्द वीडियो बनाओ, चाहते हो या फिर नहीं कमेंट करके ज़रूर बताना। तो बस यही था आज के वीडियो में, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay inspired, improve yourself and enjoy your game.